नमस्कार दोस्तों, मैं राजन कुमार साहू स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल R.STUTORIAL में। तो आज हम बात करेंगे 15 अप्रैल से रिलेटेड करंट अफेयर्स के बारे में, जिसमें आप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर डिस्कस करेंगे और उसके बारे में कुछ जानकारी लेंगे। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में लॉकडाउन 2.0 को कब तक बढ़ाया गया है? जैसा कि आप जान रहे हैं कि अभी 14 अप्रैल तक, जो कि 25 मार्च से 14 अप्रैल तक भारत में लॉकडाउन था, और इसके बाद फिर से 14 अप्रैल की सुबह 10 बजे भारत के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्र को संबोधित किया गया और फिर से लॉकडाउन को बढ़ाया गया है। तो देखते हैं लॉकडाउन कब तक बढ़ाया गया है। ऑप्शन नंबर ए 25 मार्च से 14 अप्रैल, ऑप्शन नंबर बी 15 मार्च से 3 अप्रैल, ऑप्शन नंबर सी 15 अप्रैल से 3 मई, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो हमारा C is the right answer. 15 April से 3 मई तक लॉकडाउन बढ़ाया गया है, जिसको लॉकडाउन 2.0 कह रहे हैं। और इस दौरान लॉकडाउन जो बढ़ाया गया है वो पूर्व के लॉकडाउन से ज़्यादा कड़ाई से पालन की करने की सरकार ने वो की है। और इसमें हम सब लोगों को भी सरकार ने विभिन्न सलाह दी हैं और कहा जा रहा है कि यदि ये लॉकडाउन सफल रहा तो इसके बाद भारत में लॉकडाउन नहीं रहेगा और हम लोग पूर्व की तरह अपने जो दैनिक कार्य थे वो सब संपन्न करेंगे। चलते नेक्स्ट प्रश्न है आज का हमारा, हाल ही में किस महापुरुष की 129वीं जयंती मनाई गई है? जैसा कि जानते हैं कि भारत में बहुत से महापुरुष हुए हैं और एक से बढ़कर एक उन्होंने कार्य किए हैं, जिसके द्वारा भारत ही नहीं समूचे विश्व को अपने ज्ञान रूपी प्रभामंडल से प्रकाशित किया है। उन्हीं में से एक भारत के एक महान व्यक्ति थे जिनका नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर था। उनकी 129वीं जयंती थी चौदह अप्रैल, चौदह अप्रैल को। तो आप लोग याद रखिए कि 129वीं जयंती अभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मनाई गई है। ज्योतिबा फूले जो कि महाराष्ट्र के एक बहुत बड़े समाज सुधारक थे और भीमराव अंबेडकर इनसे प्रभावित थे। Option number B Kasturba Gandhi, Kasturba Gandhi जो कि महात्मा गांधी जी की धर्मपत्नी थी। ऑप्शन नंबर डी काशीराम, जिन्होंने भारतीय सॉरी बहुजन समाज पार्टी की स्थापना की उन्नीस सौ चौरासी में और ये उसके संस्थापक थे। चलते नेक्स्ट प्रश्न की ओर। ये है हमारे देश के प्रथम विधि मंत्री, संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य, प्रारूप समिति के अध्यक्ष, symbol of knowledge doctor Bhimrao Ambedkar.
हाल ही में किस राज्य द्वारा कोविड नाइन्टीन के दौरान देशव्यापी लॉकडाउन में ई पास की शुरुआत की गई है? जैसा कि जानते हैं कि पूरा भारत लॉकडाउन लॉकडाउन है और जैसा कि मैंने आपको पहले प्रश्न बताया कि लॉकडाउन 2.0 भी चालू हो गया है। तो लॉकडाउन के दौरान Jammu Kashmir, option number A हमारा जो जम्मू कश्मीर राज्य है, उसने लॉकडाउन के दौरान लोगों को किसी आपातकालीन सेवा के लिए, विभिन्न प्रकार की आ रही समस्याओं के लिए ई पास की सुविधा की है। जो रेड जोन के क्षेत्र हैं, जम्मू कश्मीर में जो रेड जोन के क्षेत्र हैं, वहाँ पर आपातकालीन सेवा उपलब्ध कराने के लिए लोगों की ई पास की शुरुआत की है। ऑप्शन नंबर बी लद्दाख। जैसा कि जानते हैं आप, 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो अलग अलग यूनिट टेरिटरी बन गए। इससे पूर्व जम्मू और कश्मीर के साथ ही लद्दाख था। जम्मू कश्मीर एक प्रदेश था, उसको केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। और भारत में वर्तमान में एक आया अगला प्रश्न कि भारत में वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या छः हो गई है, सॉरी छः नहीं सात हो गई है। और जो दादर नगर हवेली और दमन दीव को मिलाकर के एक कर दिया गया है। तो जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दादर और नगर हवेली, चंडीगढ़, दिल्ली, पुदुचेरी, ये अंडमान और निकोबार द्वीप, ये हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं। जैसा कि देख रहे हैं नक्शे में आप, ये जम्मू कश्मीर है और ये लद्दाख है। ये दोनों को यूनियन टेरिटरी कर दिया गया है। इससे पूर्व एक, ये दोनों एक ही राज्य थे। हमारा अगला प्रश्न है, डब्ल्यूटीओ द्वारा जारी वर्तमान आंकड़ों के अनुसार विश्व व्यापार में कितने प्रतिशत गिरावट का अनुमान लगाया गया है? जैसा कि आप जानते हैं कि पूरा विश्व लॉकडाउन और विभिन्न प्रकार की जो बाज़ार है, जो मार्केट है, इंटरनेशनल मार्केट है, काफ़ी मात्रा में प्रभावित है और आयात निर्यात की जो पूर्व की तरह जो स्थितियाँ थीं वो नहीं हैं। तो इससे जो आंकड़े आ रहे हैं उनमें काफ़ी मात्रा में गिरावट देखी गई है। तो हम देखते हैं हमारा ऑप्शन नंबर है तेरह से पच्चीस परसेंट, ऑप्शन नंबर बी पंद्रह से बीस परसेंट, ऑप्शन नंबर सी दस से पंद्रह परसेंट, ऑप्शन नंबर डी आठ से पंद्रह परसेंट। डब्ल्यू टी ओ ने आंकड़ा जारी किया और उसने बताया कि ऑप्शन नंबर ए तेरह से पच्चीस परसेंट के लगभग जो जो विश्व व्यापार है, जो व्यापार होता है, जो ओपन अर्थव्यवस्थाएं होती हैं देश की, उनके बीच में आयात निर्यात होता है और जो विश्व व्यापार है वो तेरह से लेकर के पच्चीस परसेंट के लगभग इसमें गिरावट दर्ज की जाएगी। ये अनुमान लगाया गया डब्ल्यू टी ओ द्वारा।
देख लेते हैं W T O. W T O एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म है। इसके मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। इससे पूर्व इसका नाम गेट था। इसके वर्तमान में अध्यक्ष रॉबर्ट एजेवेदो हैं। इतनी जानकारी हमको डब्ल्यू टी ओ के बारे में रखना है। और इसका जो लोगो है, इसका ये लोगो है। नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में के राजशेखरन का निधन हो गया, वे कौन थे? के राजशेखरन एक प्रसिद्ध राजनेता थे, पूर्व कांग्रेस मंत्री थे और सांसद भी थे, तो इनका भी निधन हो गया है। ऑप्शन नंबर बी एक राजनेता थे। के राजशेखरन एक राजनेता थे जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है। और देख लेते हैं के राजशेखरन है चित्र में, जैसा कि आप देख रहे हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में नोबुहिको ओबायाशी का निधन हो गया, वे कौन थे? नोबुहिको ओबायाशी एक जापानी नागरिक हैं, इनका भी निधन हो गया है, तो वो कौन थे देख लेते हैं। फिल्म निर्माता, ऑप्शन नंबर बी संगीतकार, ऑप्शन नंबर सी राजनेता या ऑप्शन नंबर डी व्यवसायी। हमारा A is the right answer होगा। नोबुहिको ओबायाशी एक फिल्म निर्माता थे जिन्होंने जापान में हुए विश्व युद्ध के दौरान हमले को लेकर के विभिन्न प्रकार की फिल्में बनाई और एक माने हुए मशहूर फिल्म निर्माता हैं जिनका निधन हो गया है। जापान के थे, जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं इनको। हाल ही में कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option number A Rana Kapoor, option number B M S Mahabaleshwar, option number C Anamika Roy, option number D Chandra Kochhar. तो हमारा B is the right answer, M S Mahabaleshwar को दोबारा से कर्नाटक बैंक का एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं option number A Rana Kapoor, जो यस बैंक के इस बैंक के एमडी थे पूर्व में, लेकिन इनके ऊपर बैंक धोखाधड़ी के आरोप की वजह से इनको हटा दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी देख लेते हैं, चंद्रा कोचर जो आईसीआईसीआई बैंक की प्रमुख थी, इनको भी धोखाधड़ी और बैंकिंग अनियमितता की वजह से बैंक से बैंकिंग के पद से हटा दिया है। ये हैं एम एस महाबलेश्वर जो कर्नाटक बैंक के एमडी एंड सीईओ नियुक्त हुए हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा break the corona chain social awareness campaign चलाया जा रहा है?
Broken the corona chain social awareness campaign किसके द्वारा चलाया जा रहा है? Option number A IFFCO, option number B IIT Kanpur, option number C UNICEF, option number D AIIMS. तो हमारा A is the right answer होगा। इफ्को द्वारा break the corona chain social awareness campaign चलाया जा रहा है, जिसके तहत लोगों को विभिन्न प्रकार की सोशल डिस्टेंसिंग के पालन करने के लिए अवेयरनेस फैलाई जा रही है। लोगों को मुफ्त में मास्क दिए जा रहे हैं और भी कई ज़रूरी सामान जो इफ्को द्वारा दिए जा रहे हैं। जैसा कि देख रहे हैं इफ्को, इफ्को का फुल फॉर्म देख लेते हैं। इफ्को का फुल फॉर्म होता है Indian farmer fertiliser cooperative organisation, भारतीय किसान उर्वरक सहकारी संगठन इसका हिंदी में नाम होता है और शॉर्ट फॉर्म इसका इफ्को बोलते हैं और फुल फॉर्म अंग्रेजी में Indian farmer fertilisation cooperative organisation. चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न। हाल ही में नीति आयोग ने किसके साथ मिलकर के कोलैब कैट लॉन्च किया है? अभी नीति आयोग ने कोलैब कैट नाम से एक सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है, जिसके तहत टू जी और थ्री जी विभिन्न प्रकार की जो कंप्यूटर्स सोशल जो सॉफ्टवेयर्स के होते हैं उनके विभिन्न प्रकार की डिजाइनिंग के लिए एक कोल कैब नाम से पोर्टल लॉन्च किया है। तो देख लेते हैं इसने किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है। Option number A Atal innovation, option number B राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र, ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो C is the right answer. हमारा आंसर होगा अटल इनोवेशन और राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र दोनों के साथ मिलकर नीति आयोग ने। जैसा कि देख रहे हैं नीति आयोग, नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को हुई। इससे पूर्व इसका नाम था योजना आयोग। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, 2020 में होने वाले विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन देश करेगा? अभी जो मुक्केबाजी है भारत, भारत में मुक्केबाजी के एक से बढ़कर एक खिलाड़ी हुए हैं, जिसमें एमसी मैरी कॉम और भी कई हैं। इनको भारत में मुक्केबाजी को लेकर के काफ़ी भारत विश्व में अग्रणी हैं। मैरी कॉम 5 बार की विश्व चैंपियन भी हैं। तो अभी इसी का जो खेल होना है फिर से 2020 में, इसकी मेज़बानी कहाँ कौन करे, कौन सा देश करेगा, हम देख लेते हैं। Option number A Bangladesh, option number B Sri Lanka, option number C चीन, ऑप्शन नंबर डी भारत। तो हमारा D is the right answer. Bharat में 2020 नवंबर दिसंबर के समथिंग ये मैच होंगे और इसकी मेज़बानी भारत करेगा।
बस आज के वीडियो में इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल R.STUTORIAL को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आप तक हमारे वीडियो सबसे पहले पहुंचें और आप करंट से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पढ़ें और जान सकें। धन्यवाद।